नमस्कार, Himachal Today देख रहे हैं आप, मैं हूं गौतम ठाकुर। अडानी पर देवी देवताओं का श्राप, ये हम क्यों कह रहे हैं, अब आज की इस स्पेशल स्टोरी में आपको वो तमाम तस्वीर जो है वो साफ हो जाएगी। हिमाचल देवी देवताओं कहा जाए कि एक देवभूमि है, देवी देवता यहां पर रहते हैं और ये प्रदेश जो है वो देवी देवताओं का ही है। इस धारणा को अब और अधिक जो है वो बल मिला है। जी हां, हम सही कह रहे हैं। दाड़लाघाट स्थित AmbujaCements फैक्ट्री तथा बरमाणा स्थित ACCCement फैक्ट्री के बंद होने से जो ट्रक ऑपरेटर, ढाबा मालिक, ऑटोमोबाइल से जुड़े हुए दुकानदार, टायर पंचर लगाने वाले जो पिछले 50 दिनों से बेकार बैठे हैं, उनकी आह शायद अदानी ग्रुप को लगी है। ऐसा ट्रक ऑपरेटरों के साथ टायर पंचर वालों का मानना है। ढाबा मालिक भी शायद यही मानते हैं। उनका कहना है कि देवभूमि हिमाचल में बसे भोले भाले बाशिंदों के पेट पर लात मार अडानी ग्रुप भी कभी फल फूल नहीं सकता। शायद देवी देवताओं ने भी अडानी ग्रुप को श्राप दिया है। यही कारण है कि छह दिनों में ही अडानी ग्रुप की संपत्ति को चार दशमलव पांच चार लाख करोड़ का नुकसान हुआ है। वहीं पूंजी बाजार में भी अडानी ग्रुप को उन्नीस दशमलव दो शून्य लाख करोड़ से घटकर जो है वो दस दशमलव चार तीन करोड़ रुपए तक जो है उसकी संपत्ति आ गई है। कल तक अडानी ग्रुप जो दुनिया के प्रमुख अमीरों में था, अब लुढ़क कर वो नीचे आ गया है। अडानी ग्रुप समूह के शेयरों में गिरावट लगातार जारी है। यहां तक कि कल तक देश में व्यापार के सरताज माने जाने वाले अडानी ग्रुप पर अब रिजर्व बैंक की निगाहें भी टिक गई, टिकी हुई हैं। इसे लेकर हिमाचल में चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है। उनका कहना है कि यदि भोले भाले और देवी देवताओं की शरण में बसे हिमाचल वासियों के पेट पर लात मारने का प्रयास किया गया तो उनका हश्र जो है वो ऐसा ही होना तय है। देवी देवताओं की यह भूमि है। तो चलिए हमारे साथ इसी मसले पर, इसी खास पेशकश को लेकर रामकृष्ण शर्मा जी जुड़ चुके हैं, जो कि पूर्व प्रधान हैं बागला, बागल लैंड लूजर सोसाइटी से। नमस्कार सर।
नमस्कार जी, नमस्कार।
सर, 50 दिन से ज्यादा हो गया है ट्रक ऑपरेटर के साथ साथ इनडायरेक्टली तौर पर जो भी लोग जुड़े हुए हैं, जिनका रोजगार ट्रक ऑपरेटर से जुड़ा हुआ था, चाहे वो ढाबे वाले हैं, पेट्रोल पंप वाले हैं, पंचर लगाने वाले हैं, हर किसी के पेट पर लात पड़ी और अडानी ग्रुप की संपत्ति लगातार अब लुढ़कती हुई नजर आ रही है। आप क्या कहेंगे कि क्या हिमाचल के देवी देवताओं का श्राप जो है वो सीधे तौर पर अडानी को लगा है?
देखिए, मैं एक बात कहूँगा कि आज 51 डेज इस मूवमेंट को हो गए, जो lockout, illegal lockout Adani group का था। और अडानी ग्रुप ने एक इसकी कोशिश थी कि मैं हिमाचल के पूरे जो ट्रांसपोर्ट का बाजार है उसको भी मैं अपने अंडर ले लूं, इसको भी इसके मैं कब्जा कर लूं।
हम्म हम्म
और एक प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस और कुदरत का न्याय भी होता है, जो दूसरे को डेंट पहुंचाना चाहता है
हम्म जी
उसको खुद भी कहीं ना कहीं उस कुदरत के न्याय के आगे झुकना पड़ता है। और लोगों की जो एक यहाँ पर बदुआएं हैं, ये निश्चित तौर पर मैं कहूंगा कि अडानी को लगी है।
हम्म हम्म
अडानी ने लाखों परिवारों को, लाखों लोगों को बेरोजगार, बेघर कर दिया है, बिना किसी वजह के, बिना किसी लेजिटिमेट कॉज के।
हम्म
तो एक हमारी सामाजिक मान्यता भी है, कुदरत का भी नियम होते हैं। एक जो हमारे लॉ ऑफ the land, उसके अलावा एक प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस और एक का कानून सब काम करती है अपनी। लोग बदुआएं दे रहे अडानी को, काफी बहुत सारा इसने यहाँ लोगों का नुकसान कर दिया, बिना किसी कारण कर दिया।
हम्म
आप देखें कि आज शेयर मार्केट किस तरह इसकी लुढ़क गई है, एलआईसी को इतना बड़ा डेंट पहुंचा दिया, एसबीआई को इतना बड़ा डेंट पहुंचा दिया, पीएसयू को इतना बड़ा डेंट पहुंचा दिया, तो कहाँ बचेगा अडानी जब लोगों को इस ढंग से रुलाया इसने, तो खुद भी इसके साथ न्याय तो होना ही एक ना एक दिन।
हम्म हम्म सर, आज मीटिंग है आपकी सीएम के साथ, क्या कुछ समाधान निकलने की उम्मीद है?
हाँ, आज हमारे लगभग तीन बजे भी मीटिंग है बरमाना दारला घाट के ट्रांसपोर्टर्स के साथ सीएम साहब की, और होपफुली हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि आज सीएम साहब का कोई जो हमसे उन्होंने एक बड़ मैंडेट मांगा है, ट्रांसपोर्टर से पूछ के आए और आप मुझे अथोराइज करें कि एक डिजी एक फिगर उनसे मुझे हमसे मांगा है कि इस फिगर तक अगर आप मुझे अथोराइज करते हैं तो मैं कुछ आपका मसला सॉर्ट आउट करवा दूंगा। तो हमने अपने सभी सहकारी सभाओं से, लोगों से इसकी अप्रूवल लेकर आज हम सीएम साहब को वो डिजिट सौंपेंगे, जो भी जो भी फिगर इन्होंने हमें बताया है।
तो कल का जो आपका धरना प्रदर्शन है, चक्का जाम है, क्या वो निर्भर करेगा आज की मीटिंग पर?
और उन्हें अथोराइज आज की मीटिंग पर बहुत कुछ निर्भर करेगा। मुझे अभी भी काफी स्टेट से काफी लोगों के फोन आ रहे हैं, पांवटा से, ऊना से, नालागढ़ से और बहुत सारी जगहों से।
हम्म
तो आज सीएम साहब फैसले पर बहुत सारी चीज निर्भर करेगी।
तो सर, अडानी से आप Himachal Today के माध्यम से क्या कहना चाहेंगे?
हम अडानी से कहेंगे कि आप लीव एंड let live में विश्वास करें, खुद भी सर्वाइव, अपने सर्वाइवल भी सुनिश्चित करें और लोगों की सर्वाइवल भी। हम दोनों एक दूसरे के पूरक है। हमारे से बिना, ट्रांसपोर्टर्स के बिना उसकी सर्वाइवल नहीं और उसके बिना हमारी सर्वाइवल नहीं है।
हम्म
को एग्जिस्टेंस, सहअस्तित्व में विश्वास रखें और तुरंत इस प्लांट को खोलें, इसी में उसकी भलाई है।
शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी देने के लिए।
क्योंकि देवी देवताओं का गढ़ है, देवी देवता जो हैं वो यहाँ पर बसते हैं, हिमाचल की भूमि में बसते हैं और कहीं ना कहीं जो है वो लगातार ट्रक ऑपरेटर हों चाहे ढाबे से जुड़े हुए लोग हों, कहीं ना कहीं ये ज़रूर कहते हैं कि देवी देवताओं का श्राप अडानी को लगा है और अगर अडानी प्लांट नहीं खोलता और इसी तरीके से लोगों के पेट पर लात मारता है तो इसी तरीके से उसे देवी देवताओं का कहर जो है वो सहना पड़ेगा, क्योंकि देवी देवता उनके साथ हैं जो उनकी पूजा अर्चना करते हैं, जो उनके उनके साथ जो है वो रहते हैं और आ, सालों से जो है हिमाचल के लोग जो हैं वो देवी देवताओं में बहुत एक कहा जाए कि आस्था रखे रहते हैं और उनकी आस्था जो है वो अटूट आस्था है और उम्मीद ये की जाती है कि इस मसले का समाधान जो है वो जल्द से जल्द हो, क्योंकि लाखों लोगों का रोजगार इससे जुड़ा हुआ है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली तौर पर। अब देखना यही होगा कि आज की मीटिंग में क्या कुछ निकल कर आता है, क्या कुछ पुख्ता समाधान होता है या फिर मिलेगी एक और तारीख। फिलहाल के लिए इस खास पेशकश में इतना ही। मुझे यानी गौतम ठाकुर को दीजिए इजाजत और हिमाचल की खास खबरों के लिए बने रहिए Himachal Today के साथ।